Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. तो गाइज आज हम देखेंगे Malnutrition, यानी कि जब भी protein की डेफिशिएंसी हो जाती है हमारी बॉडी में तो उससे हमें क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है और वो कैसे होता है और क्यों होता है। A reduced intake of proteins for longer period of time may lead to, जब हम जो है protein को लेना कम कर देते हैं, रिड्यूस कर देते हैं हमारी डाइट में बहुत ही लंबे टाइम के लिए, तो उससे हमें क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं। अगर हम अडल्ट्स की बात करें तो लो लॉस ऑफ बॉडी वेट, यानी कि बॉडी वेट कम हो जाता है। रिड्यूस सबक्यूटेनियस फैट, जो भी हमारी बॉडी में सबक्यूटेनियस लेवल पे जितना भी फैट होता है वो कम होना शुरू हो जाता है। एनीमिया देखने को मिल सकता है या फिर कोई भी इन्फेक्शन होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाता है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं प्रेगनेंसी की, अगर प्रेगनेंसी के टाइम पे हम जो है protein लेना कम कर देते हैं for a longer period time, तो जो बेबी है वो प्री मैच्योर हो सकता है, मतलब उसके जो पूरा मैच्योर होने से पहले ही बेबी का बर्थ हो सकता है। स्टिल बर्थ, और अगर हम बर्थ मतलब एक स्टिल बर्थ भी हो सकता है, या फिर जो बेबी है उसका वेट जो है वो कम भी हो सकता है, लो बर्थ वेट बेबी, यानी कि बेबी का जो वेट है वो 2500 ग्राम से जो है वो कम होगा। या इन्फेंसी या फिर अर्ली चाइल्डहुड में रहते हैं तो मेंटल रिटार्डेशन, यानी कि जो मेंटली वो जो है प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा, उसकी ग्रोथ जो है वो रुक सकती है, उसकी डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो सकती है। और अगर हम चिल्ड्रन की बात करें तो चिल्ड्रन के केस में हो जाता है P E M, that is protein energy malnutrition. It is not only an important cause of children morbidity and mortality but also lead to permanent cause of reduced physical and mental growth. PEM में क्या होता है कि ये सिर्फ एक इम्पोर्टेंट कोज नहीं है कि इससे बस मॉर्बिडिटी यानी कि डिजीज़ रेट या फिर मोर्टेलिटी यानी कि डेथ रेट ही नहीं बढ़ता है, लेकिन, अ, पीईएम की वजह से क्या हो सकता है कि कम्प्लीटली है ना ऐसा हो जाता है कि हाँ उसकी मेंटल ना तो वो उसकी मेंटल ग्रोथ ही बढ़ेगी बच्चे की, ना तो वो मेंटली ही ग्रोथ कर पाएगा, ना ही वो फिजिकली ग्रोथ कर पाएगा। उसकी जो ग्रोथ है वो बिल्कुल कम हो जाती है, उसकी डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाती। अगर हम पी, अ, पीईएम यानी कि protein energy malnutrition की बात करें तो इसकी दो फॉर्म है क्लिनिकली, एक होती है क्वाशिकर और एक होती है मेरेस्मस। क्वाशिकर की बात करें, it is cause by deficiency of proteins in diet. अगर हमारी डाइट में प्रोटीन्स की डेफिशिएंसी है तो क्वाशिकर डिजीज़ जो है वो देखने को मिलती है। वहीं पे it is cause by severe deficiency of protein and calories in the diet. और मेरेस्मस के केस में क्या होता है कि जब बहुत ही ज़्यादा सीवियर डेफिशिएंसी हो जाती है प्रोटीन्स की या फिर कैलोरीज की हमारी बॉडी में, तो मेरेस्मस देखने को मिलता है। अब हम देखते हैं क्वाशिकर में क्या-क्या होता है। ग्रोथ फेलियर, अच्छे से ग्रोथ नहीं होती है, एनीमिया हो जाता है, changes in skin and hair, जो भी हेयर होते हैं, स्किन होती है, उसमें चेंज आने शुरू हो जाते हैं। वहीं पे अगर हम मेरेस्मस की बात करते हैं तो ग्रोथ फेलियर तो होता ही है, लॉस ऑफ फैट, फैट का जो है वो लॉस होना शुरू हो जाता है, साइन ऑफ डिहाइड्रेशन, मतलब हमारी जो बॉडी है ना वो डिहाइड्रेट होना शुरू हो जाती है, डिहाइड्रेशन हमारी बॉडी में होने लग जाता है, यानी कि पानी की कमी हो जाती है। उसके बाद मेंटल चेंजेस, कुछ ना कुछ मेंटल चेंजेस भी जो है आ जाते हैं।
उसके बाद कुछ क्लासिफिकेशन है पीईएम की, यानी कि गोम्स क्लासिफिकेशन। इसमें क्या होता है, it is based on weight retardation. जब वेट कम होता जाता है तो ये बेस्ड होता है इस चीज़ पे कि वेट जो है वो कम होता जाता है। It locates the child on the basis of his or her weight in comparison with normal child of the same. अगर हम इसको मतलब कैसे करते हैं, इसको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं या कैसे इसको करते हैं कि सेम ही एज के दो बच्चों को हमने ले लिया और हम उनका जो है वेट और हाइट कंपेयर कर रहे हैं कि हाँ क्या इसका वेट और जो भी इसका वेट जो है वो नॉर्मल बच्चे जितना है या नहीं है। अगर वो नहीं है तो उसको गोम्स पीईएम है। उसके बाद इसके लिए हम एक फॉर्मूला भी यूज़ करते हैं, weight for age percentage, weight of child by में weight of normal child of same age, मतलब जो जिसको ये डेफिशिएंसी हुई है उस चाइल्ड का वेट, उसके बाद उसी एज का जो नॉर्मल बच्चा है उसका वेट इंटू में हंड्रेड। अगर हम दूसरा है वाटरलोज क्लासिफिकेशन। इसमें क्या करते हैं, measurement of height assess the effect of nutritional status on the long term growth. इसमें क्या होता है कि है ना, हाइट बताती है इफेक्ट को कि न्यूट्रिशनल स्टेटस कैसा है उसका लॉन्ग टर्म से और वो कैसे ग्रोथ को अफेक्ट कर रहा है। ओवर न्यूट्रिशन ऑफ protein होने से क्या क्या हो सकता है, वेट गेन हो सकता है, बहुत ज़्यादा जो है वेट गेन हो जाएगा, ओबेसिटी आ जाती है। Reduce liver and brain function, brain और लीवर जो है वो अच्छे से काम नहीं कर पाते और उसके बाद कोलेस्ट्रॉल की लेवल भी जो है बढ़ जाती है और जब भी हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता है तो वो हार्ट डिजीज़ को इन्विटेशन देता है, उसकी वजह से हार्ट डिजीज़ होने के या कार्डियोवेस्कुलर डिजीज़ जिन्हें हम कहते हैं उनको होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।